parisolympics2024 में विनेश फोगाट महिलाओं के 50 किलोग्राम कुश्ती इवेंट के फाइनल में पहुंच गई है। ऐसा करने वाली वो पहली भारतीय महिला है। तमाम देशवासी उन्हें बधाई दे रहे हैं। विनेश की जीत पर बीजेपी सांसद कंगना रनावत ने पहलवान आंदोलन का जिक्र करते हुए उन्हें तंज कसा है। उन्होंने लिखा है कि आंदोलन के दौरान पीएम मोदी को अपशब्द कहने के बावजूद विनेश को देश का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला। विनेश के फाइनल में पहुंचने के बाद कंगना ने अपने इंस्टा स्टोरी पर उन्हें ताना मारते हुए लिखा है, भारत को उसका पहला गोल्ड मेडल मिलने की दुआ कर रही हूं। विनेश फोगाट ने एक वक्त पर आंदोलन में हिस्सा लिया था, जिसमें उन्होंने कहा था, मोदी तेरी कब्र खुदेगी। इसके बावजूद उन्हें देश का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला, उन्हें बेस्ट ट्रेनिंग, कोच और सहूलियत मिली। यही लोकतंत्र और एक बढ़िया लीडर की खूबसूरती है। कंगना रनावत के इस पोस्ट को देखकर तो ये मालूम होता है कि उन्हें देश को गोल्ड दिलाने से ज़्यादा अपनी पार्टी की वाहवाही करने में ज़्यादा मज़ा आता है। इस मामले को लेकर राहुल गांधी की भी प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। उन्होंने भी इंस्टाग्राम की स्टोरी पर लिखा है, एक ही दिन में दुनिया की तीन धुरंधर पहलवानों को हराने के बाद आज विनेश के साथ साथ पूरे देश भावुक है। जिन्होंने भी विनेश और उनके साथियों के संघर्ष को झुठलाया, उनकी नीयत और काबिलियत पर प्रश्न चिन्ह खड़े किए, उन सभी को जवाब मिल चुका है। आज भारत की बहादुर बेटी के सामने सत्ता का वो पूरा तंत्र धराशायी पड़ गया था, जिसने उसे खून के आंसू रुलाए थे। चैंपियंस की यही पहचान है, वो अपना जवाब मैदान से देते हैं। बहुत शुभकामनाएं विनेश, पेरिस में आपकी सफलता की गूंज दिल्ली तक साफ सुनाई दे रही है।